हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं एक थ्योरम लेकर के आया हूँ। ये थ्योरम 10.4 है, क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से चैप्टर नंबर 10 सर्किल से लिया गया है। तो इस वीडियो में हम इस थ्योरम को डिस्कस करेंगे। आप बस इस वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। अगर आपको हमारे और भी थ्योरम 10.1, थ्योरम 10.2, थ्योरम 10.3 के वीडियोस देखने हैं तो मैं आई के आइकन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां पर जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर। तो ये है हमारे पास theorem 10.4, the line drawn through the centre of a circle to bisect a chord is perpendicular to the chord. यहाँ पर कह रहे हैं कि एक जो लाइन डाली गई है सेंटर से, देखो ये हमारा सर्किल है, इसका सेंटर ओ है, इस पर ए बी एक कॉर्ड है, तो इस ओ सेंटर से हम एक लाइन डाल रहे हैं ओ एम, जो ए बी कॉर्ड पर परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर मीन्स होता है, परपेंडिकुलर मीन्स होता है कि जो लाइन है वो 90 डिग्री का एंगल बनाती है, और परपेंडिकुलर का सिंबल होता है ये, ठीक है, इनवर्स टी, उल्टा टी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि उल्टा टी में 90 डिग्री का एंगल बन रहा होता है। तो इस क्वेश्चन को हम फोर पार्ट्स में डिस्कस करेंगे, given, to prove, construction, proofs. चार पार्ट में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले गिवन। देखिए गिवन जो होता है वो आपको यही फिगर देख करके एक्सप्लेन करना होता है, या फिर ये जो वर्ड्स दिए गए हैं इन्हीं को देख के एक्सप्लेन करना होता है। तो यहाँ पर देखिए हमें जो फिगर होता है यहीं से सब कुछ लिखना होता है। इस फिगर में एक सर्किल है, सेंटर ओ है और एक कॉर्ड ए बी है। ओ एम जो है ए बी को बाइसेक्ट कर रही है, मतलब एम पॉइंट मिड में है। तो ये चीज हम लिखेंगे, let A B be the chord of circle with center O, with center O and O is joined to the midpoint M of chord AB। ठीक है, अब हम राइट करेंगे टू प्रूफ, मतलब हमें प्रूव क्या करना है, ठीक है।
तो हमें यहाँ पर प्रूव करना है कि ये जो OM है AB पर परपेंडिकुलर है। So OM perpendicular on AB। आप इसको दूसरे शब्दों में भी लिख सकते हो कि prove that OM perpendicular on AB, या फिर आप इस शॉर्ट फॉर्म में राइट कर सकते हो, ये परपेंडिकुलर का सिंबल है, OM perpendicular to AB। अब हम राइट करेंगे कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन आप प्रूफ्स में भी राइट कर सकते हो। कंस्ट्रक्शन में हमने क्या किया है, इस OA रेडियस और OB रेडियस को ज्वाइन कर दिया है, इसीलिए यहाँ पर ये डॉटेड लाइन से है। सो यहाँ पे लिखेंगे join OA and OB। Okay, अब हम यहाँ पर हेडिंग डालेंगे प्रूफ। तो इस प्रूफ में हम सबसे पहले ये बताते हैं कि हम कहाँ पर प्रूवेंस करने जा रहे हैं। तो हम सबसे पहले इस triangle O A M O B M को कंग्रेंट प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले हम बताएंगे in triangle O A M and triangle O B M we have, तो क्या मिलेगा हमें, देखिए सबसे पहले ओ ए इक्वल होगा ओ बी के, O A equal to O B। इसका रीजन है रेडियाई ऑफ सर्किल, क्योंकि ये एक ही सर्किल के रेडियस हैं, सो ये इक्वल हैं। ठीक है, इसके बाद जो ए एम है वह इक्वल है बी एम के, इसका रीजन है ये मिड पॉइंट है, है ना, M is mid point. O M equal to O M, इसका रीजन है कॉमन, है ना, ओ एम जो है कॉमन है। So triangle O A M is congruent to triangle O B M. अब इस देखो कंग्रेंट होगा कैसे, इसका भी हमें कारण देना होता है। तो ये होगा by S S S congruence rule. ठीक है, ये जो हमारा ट्रायंगल है ये S S S congruence rule से कंग्रेंट है। अब एस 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 क्या होता है, साइड साइड साइड, यानी कि एक ट्रायंगल की तीनों साइड दूसरे ट्रायंगल के करस्पॉन्डिंग साइड के इक्वल है। ठीक है, अब देखो लास्ट में हमें क्या प्रूव करना था, लास्ट में हमें ये प्रूव करना था कि देखो ये ओ एम लाइन जो है ए बी लाइन पर परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पर हम राइट कर सकते हैं <clears throat> angle O M A equal to angle O M B, इसका रीजन बाय सीपीसीटी।
इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, ये हमारा इक्वेशन नंबर वन होगा। सीपीसीटी का फुल फॉर्म होता है corresponding part of congruent triangle. तो इतना आप राइट कर लीजिए या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ तक हमारा हो गया था angle O M A equal to angle O M B, ठीक है। अब आप देखो ये जो कॉर्ड ए बी है ये एक स्ट्रेट लाइन है। देखो ये हमारा कॉर्ड ए बी है, ये एक स्ट्रेट लाइन है और यहाँ पर एक 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। तो आप ध्यान से देखना, ये जो इस वाला साइड का एंगल होगा और इस वाले साइड का एंगल होगा, इन दोनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन पर बनने वाले एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर चलेंगे, since A B is a straight line, angle O M A plus angle O M B is equal to 180 degree, ठीक है, क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन है तो इसलिए इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। लेकिन यहाँ से आप देखो O M A O M B equal है, तो आप किसी को भी हटा करके उसके जगह पर दूसरा नाम राइट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ओ एम बी के प्लेस पर ओ एम ए पुट कर दूंगा, तो यहाँ पर हो जाएगा ओ एम ए और ओ एम बी के प्लेस पर O M A plus angle O M A is equal to 180 degree. ये दोनों सेम सेम है तो इनको ऐड कर दिया जाएगा, ये हो जाएगा two angle O M A is equal to 180 degree. अब यहाँ से अगर हम एंगल ओ एम ए की वैल्यू फाइंड करेंगे तो इस टू को दूसरे साइड भेज देंगे और ये इधर आके डिवाइड में हो जाएगा और इस प्रकार से बनेगा angle O M A is equal to 90 degree. कितना, 90 डिग्री। तो अगर एक एंगल 90 डिग्री हो गया स्ट्रेट लाइन पर तो दूसरा एंगल भी 90 डिग्री होगा। और जब ये 90 डिग्री हो गया तो फाइनली हम यहाँ पे राइट कर सकते हैं कि जो ओ एम है is perpendicular on A B, और यही हमें प्रूव करना था, हेंस प्रूव्ड। ठीक है, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का प्रूवेंस होगा। आप video को पॉज करके राइट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.